हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करूंगा सब एकदम बढ़िया होंगे। दोस्तों वीडियो के अंदर बात करेंगे एटीएम कार्ड को लेकर। जी हाँ दोस्तों, डेबिट कार्ड को लेकर। भाई आप सभी का देखो कोई ना कोई बैंक में अकाउंट तो होता ही है और आप देखो एटीएम कार्ड भी लेते हो क्योंकि पैसे वैसे निकालने के लिए जरूरत पड़ता है। तो दोस्तों आप एटीएम से देखो कुछ जुड़ी बातें जानते हैं, क्योंकि एटीएम पर देखो हमें पचास हज़ार रुपये से लेके दस लाख रुपए तक का बीमा मिलता है और वो बीमा कैसे मिलेगा और कितने रुपए का कौन से डेबिट कार्ड पर या फिर कौन से एटीएम पर कितने रुपए का हमें बीमा कवर मिलता है, तो दोस्तों वीडियो के अंदर जानेंगे पूरी बात। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखते रहे, मगर उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और सब्सक्राइबर के बगल में जो बेल का आइकन है उसको भी जरूर प्रेस कर दे ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसकी जानकारी अपने आप आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। एटीएम कार्ड पर मिलता है दस लाख रुपए का इंश्योरेंस, जानिए इससे जुड़ी कुछ खास बातें। जब भी आप किसी बैंक में सेविंग अकाउंट खुलवाते हैं तो बैंक की तरफ से आपको एक एटीएम कार्ड भी दिया जाता है। इस एटीएम की मदद से आप एटीएम मशीन से जब चाहे अपने खाते में पड़ा पैसा निकाल सकते हैं। एटीएम हमारे काफ़ी सारे कामों को आसान कर देता है। आप इससे ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हैं, होटल में बिल पेमेंट भी कर सकते हैं और किराने की दुकान पर बिलिंग भी करवा सकते हैं। लेकिन आप यह बात शायद नहीं जानते होंगे कि एटीएम कार्ड धारकों को इंश्योरेंस कवर भी मिलता है। अगर आप ये नहीं जानते तो खबर आपके काम की है। हम अपनी इस खबर के माध्यम से आपको विस्तार से जानकारी देने की कोशिश करेंगे। लगभग सभी बैंक, फिर वो चाहे सार्वजनिक क्षेत्र के हो या फिर निजी क्षेत्र के हो, यानी कि चाहे वो सरकारी बैंक हो चाहे वो प्राइवेट बैंक हो, बैंक खाते पर ग्राहक को एक्सीडेंटल हॉस्पिटलाइजेशन कवर या एक्सीडेंटल डेथ कवर दिया जाता है। इस क्राइटेरिया के तहत दिए जाने वाले कवर की रेंज पचास हजार से दस लाख रुपए तक होती है। हालांकि कुछ बैंक क्रेडिट कार्ड पर भी कवर बीमा की सुविधा देता है। हालांकि इसके लिए आपको अपना बैंक खाता चालू रखना होगा। इंश्योरेंस के लिए क्लेम कैसे करें, तो दोस्तों हम आपको बताएंगे कि भाई इंश्योरेंस के लिए हमें क्लेम कैसे करना होता है। अगर किसी एटीएम होल्डर की मौत हो जाती है तो उसके परिजनों को दो से पाँच महीनों के भीतर बैंक की उस ब्रांच को जानकारी देनी होगी जहां पर उसका बैंक अकाउंट है। उसी ब्रांच में मुआवजे का एप्लीकेशन देना होगा। मुआवजे देने के पहले बैंक ये चेक करेगा कि संबंधित व्यक्ति ने साठ दिनों के अंदर वित्तीय लेन देन किया है या फिर नहीं किया है, यानी कि साठ दिन के अंदर उसने बैंक से पैसा जमा कराया या फिर निकाला है या नहीं है। इस इंश्योरेंस के तहत विकलांगता से लेकर मौत होने तक पर अलग अलग तरह के मुआवजे का प्रावधान है। साधारण ATM, master card, classic ATM पर अलग अलग तरह का मुआवजा राशि भी मिलती है। इतना ही नहीं, आप बैंक में जाकर यह पता कर सकते हैं कि आपके कार्ड पर कितने रुपए का बीमा कवर हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता है कि भाई एटीएम कार्ड भी देखो तीन चार तरह का आते हैं। एक होता है मास्टर कार्ड, एक होता है वीजा कार्ड, एक होता है क्लासिक कार्ड और एक होता है डेबिट और क्रेडिट कार्ड। तो दोस्तों आप इनका जो भी आपको बैंक में संबंधित बैंक में आप जाकर पूछ भी सकते हैं कि भाई हमारे एटीएम कार्ड पर हमें कितना रुपए का बीमा कवर मिला हुआ है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भाई ये क्लेम लेने के लिए हमें कौन कौन से दस्तावेजों की जरूरत पड़ती है। इस तरह के इंश्योरेंस को क्लेम करने के लिए जिस व्यक्ति का एक्सीडेंट हुआ है या फिर मृतक से जुड़े सभी डॉक्यूमेंट्स का होना जरूरी होता है। संबंधित व्यक्ति अगर अस्पताल में है तो उसके सभी मेडिकल डॉक्यूमेंट्स भी पेश करने होते हैं। इसके अलावा अगर उसकी मृत्यु हो गई है तो उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट, पुलिस रिपोर्ट और डेथ सर्टिफिकेट और ड्राइविंग लाइसेंस भी उपलब्ध करवाने होते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बीमा क्लेम लेना है तो आपको देखो ये सारे डॉक्यूमेंट या फिर सारे दस्तावेज आपको बैंक में पेश करने होंगे। और देखो एक कार्रवाई होती है पूरी, इसमें टाइम भी लग सकता है, लेकिन देखो आपको क्लेम की राशि मिल सकती है। हम दोस्तों ये देखो न्यूज मीडिया के माध्यम से यानी कि जागरण डॉट कॉम अखबार के माध्यम से आपको पूरी जानकारी दे रहे हैं। और दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप अपनी नज़दीकी बैंक शाखा में भी जाकर संपर्क कर सकते हैं जहां पर आपका बैंक अकाउंट है। और दोस्तों आप अपनी कमेंट में राय जरूर दें। ओके दोस्तों, धन्यवाद, जय भारत।